नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Indian Defence Alerts में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी अपडेट बताने वाला हूं जिसको सुनकर आप चौंक जाएंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें और बेल आइकन को दबा दें ऐसी ही इंटरेस्टिंग और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो दोस्तों, अफगानिस्तान को लेकर आलोचना झेल रहा अमेरिका ने एक बार फिर से बीच मझधार में अपने फ्रेंडली नेशन को छोड़ दिया है। दरअसल दोस्तों, अमेरिकी सेना ने सऊदी अरब में तैनात terminal high altitude aerial defence system यानी कि थाड और Patriotdefencesystem को हटा दिया है। ऐसे में दोस्तों, सऊदी अरब पर यमन में सक्रिय हूती विद्रोहियों के मिसाइल और ड्रोन अटैक का खतरा बढ़ जाएगा। दोस्तों, ये न्यूज़ एसोसिएटेड प्रेस ने प्लेनेट लैब की अर्थ इमेजिंग सैटेलाइट की तस्वीरों का हवाला देते हुए बताया है कि अमेरिका ने सऊदी अरब से अपने डिफेंस सिस्टम हटा लिए हैं और ये डिफेंस सिस्टम पहले रियाद से लगभग 115 किलोमीटर दूर प्रिंस सुल्तान एयरबेस की एक सैन्य फैसिलिटी में था, जहां से इन एयर डिफेंस सिस्टम को हटा दिया गया है। वहीं दोस्तों, अमेरिकी रक्षा मंत्रालय पेंटागन के प्रवक्ता जॉन किर्बी ने पुष्टि करते हुए कहा है कि सऊदी अरब से कुछ एयर डिफेंस सिस्टम को दूसरी जगह पर तैनात किया गया है। हालांकि उन्होंने ये नहीं बताया कि अमेरिका ने कौन-कौन से एयर डिफेंस सिस्टम को हटाया और उन्हें कहाँ भेजा है या फिर तैनात किया गया है, क्योंकि दोस्तों सऊदी अरब की सेना काफ़ी कमज़ोर है। हालांकि दोस्तों, सऊदी अरब की सेना के पास एडवांस हथियारों की कोई कमी नहीं है, लेकिन दोस्तों सऊदी अरब की सेना बहुत कमज़ोर है क्योंकि उसकी सेना में प्रशिक्षण की काफ़ी कमी है। तभी तो अच्छे अच्छे हथियार होते हुए भी यमन में हूती विद्रोहियों को वो ख़त्म नहीं कर पाए। इसलिए दोस्तों, सऊदी को खुद की सुरक्षा के लिए अमेरिका की आर्मी की ज़रूरत होती है। लेकिन दोस्तों, अगर अमेरिका ने अपने सभी डिफेंस सिस्टम सऊदी अरब से हटा लिए तो जल्दी सऊदी अरब पर एयर स्ट्राइक होती हुई नजर आएगी और हो सकता है कि सऊदी अरब के तेल के कुएं पर ड्रोन अटैक हो जाएं, जिससे विश्व भर में क्रूड ऑयल के प्राइस में काफ़ी उछाल देखने को मिल सकता है। क्योंकि दोस्तों, इससे पहले भी सऊदी अरब के तेल के कुएं पर हूती विद्रोही ने ड्रोन से स्ट्राइक की थी, जिसके बाद क्रूड ऑयल के प्राइस में उछाल आ गया था। क्योंकि दोस्तों, हूती विद्रोही ने सऊदी अरब के दो जो कि मेन तेल के कुएं थे उन पर ड्रोन से हमला किया था, जिसके बाद सप्लाई कम हो गई थी, जबकि डिमांड पहले की तरह बढ़ी हुई थी। लेकिन दोस्तों, अमेरिका का ऐसा करने से अमेरिका पर किसी को भरोसा नहीं रहेगा। पहले अफगानिस्तान और अब सऊदी अरब, अमेरिका अपने फ्रेंडली नेशन को बीच मझधार में छोड़कर जा रहा है। दोस्तों, अमेरिका के इस कदम से अमेरिका पर कोई भी देश भरोसा नहीं करेगा और दोस्तों अब ऐसा होना भी लगा है, क्योंकि दोस्तों अब से कुछ दिनों पहले Taiwan की राष्ट्रपति Sai In Wing ने कहा था कि Taiwan को खुद ही अपनी रक्षा स्वयं ही करनी पड़ेगी। दोस्तों, इसी तरह अमेरिका लगातार विश्वास खोता रहा तो अमेरिका को बड़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा और कोई भी देश अमेरिका की बात का भरोसा नहीं करेगा। तो अब दोस्तों चलते हैं सेकंड अपडेट की ओर।
तो दोस्तों 26 अगस्त को काबुल एयरपोर्ट पर हुए बम ब्लास्ट में कई आम नागरिक और अमेरिकी मरीन कमांडो भी मारे गए थे। वहीं दोस्तों इस धमाके की जिम्मेदारी आईसिस खुरासान ने ली थी, जिसके बाद दोस्तों अगले दिन 27 अगस्त को पहली स्ट्राइक और 29 अगस्त को दूसरी स्ट्राइक अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडेन के ऑर्डर मिलने के बाद अमेरिका ने की थी। दरअसल दोस्तों जब काबुल में आईसिस खुरासान के आतंकवादियों के छुपे होने की खबर अमेरिका को मिली तो अब से कुछ हफ्ते पहले 29 अगस्त को अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने काबुल पर दूसरी स्ट्राइक करने के ऑर्डर दिए, जिसमें कई आम नागरिक और बच्चे भी मारे गए। और यहाँ तक कि दोस्तों अमेरिका के ग्राउंड सपोर्ट वर्कर जो कि अफगानी लोग थे वो भी इस एयर स्ट्राइक में मारे गए, जबकि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने इस एयर स्ट्राइक को सफल बताया था और बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने इस पर कहा था कि इस एयर स्ट्राइक में केवल और केवल आतंकवादी ही मारे गए हैं, जबकि दोस्तों काबुल जैसे डेंसली पॉपुलेटेड एरिया में केवल और केवल आतंकवादी मारे गए हों, ये होना तो बहुत मुश्किल है। और दोस्तों इस एयर स्ट्राइक के बाद अफगानिस्तान के कई न्यूज़ नेटवर्क ने खुलासा किया था कि काबुल एयर स्ट्राइक में कोई भी आतंकवादी नहीं मारा गया, बल्कि मरने वाले सभी लोग आम नागरिक और बच्चे थे। जिसके बाद पूरे विश्व भर में बाइडन की किरकिरी होने लगी और कई हफ्ते बाद ये रिपोर्ट अब न्यूयॉर्क टाइम में आज के दिन यानी कि पैट्रियट डे पर सामने निकल कर आई है, जिसके मुताबिक 29 अगस्त को काबुल पर हुई इस स्ट्राइक में कोई भी आईसिस खुरासान का आतंकवादी नहीं मारा गया, बल्कि सभी मरने वाले लोग आम नागरिक थे। दोस्तों इस रिपोर्ट के बाद पूरे विश्व भर में अमेरिका और अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन की साख पर बट्टा लगा है। यहाँ तक कि लोगों का अमेरिका के ऊपर से विश्वास उठ चुका है। हालांकि दोस्तों अमेरिका की तरफ से दो स्ट्राइक की गई थी, जिसमें से पहली स्ट्राइक नागाहा प्रोविंस में 27 अगस्त को की गई थी, जिसमें आईसिस खुरासान के कई टेररिस्ट मारे गए थे। हालांकि दोस्तों आईसिस खुरासान पर अटैक करना फिर भी आसान था और उस स्ट्राइक में आतंकवादियों का मरना भी तय था, क्योंकि दोस्तों वो इलाका आईसिस खुरासान के आतंकवादियों का अड्डा था। दोस्तों 29 अगस्त को हुई एयर स्ट्राइक के बाद अब पूरी वर्ल्ड मीडिया अमेरिका को शर्मिंदा कर दे ऐसे आर्टिकल लिखने शुरू कर दिए हैं, जिसके बाद बाइडन की इमेज अमेरिका सहित पूरे विश्व भर में दिन पर। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना ना भूलें। आखिर तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।
अच्छा सुनो, चैनल को सब्सक्राइब करो, उसके बाद घंटी बजा देना ताकि अगली वीडियो आपसे मिस ना हो पाए। Thank you.